उसके घर में इतनी गरीवी थी कि जब वो चौथी क्लास में था तो उसके पिता उसकी पढ़ाई छुडवा कर उसको काम पर लगाना चाहते थे तीचर के समझाने पर जैसे तरसे पढ़ाई तो बच गई लेकिन जिंदगी आसान नहीं हुई उसने अपनी पढ़ाई का खर्च उठाने के लिए होटल में वेटर का काम किया पिता के काम में हाथ बटाया वो पढ़ता जा रहा था बिना ये जाने कि उसको बनना क्या है लेकिन एक बार एक अधिकारी ने उसके पिता से रिश्वत मांगी और उस दिन शेक अंसार एहमद ने ये तै कर लिया कि वो एक अधिकारी बनेगा माराश्रों PCS की परीक्षा वो पास नहीं कर बाया लेकिन UPSC की परीक्षा उसने पहली कोशिश में ही ना सिर्फ पास कर ली बलकि 361 भी रैंक भी हासल की बहुत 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 स्वागत है आपका जिन्दगी लाई में मुझे बहुत अच्छा लग रहा है इतने यंग ओफिसल को आपने सामने देखकर चाहूंगे कि आप सबको बताएं कि केस उमर में अपने UPSC की परीशा क्लियर किया मैं कि साल का था ताम वेरा रिजल्ट आया था एक इसाल की उमर में ने एक्जाम क्लियर की थी वाँ कि और यूजिए गार्ट आपने दिखा गया शूजिए आपके बलो पाओट आया जो गरापने तिकाव भी वह कर्सके टेख मिला था था दो एक बलो पाओट आया था था अच्छा ये क्या हालात बन गए थे कि आपके फादर को स्कूल जाकर ये कहना पड़ा कि मैं इसको नहीं पढ़ा पाऊंगा मेरे पिताजी को किसी ने बताया कि इसको पढ़ा के कौन सी नोकरी लगनी है सरकारी नोकरिया नहीं है और हमारे कम्यूटी के लोगों को नोकरिया नहीं मिलती कोई नोकरी नहीं देता उससे इसको पढ़ा के कोई मतलब नहीं है आप इसी किसी काम को लगा दीजे घर में दो पैसे आ जाएगे एक मेसेज सुनवाते हैं आपको जब उसकी पिता जी इसकोल में आए तो वो बोले उसका नाम निकालने का है अब उसको इसकोल में नहीं रखनेगा फिर मैंने बोला क्या करेंगे फिर उसका वो क्या करेगा तो उसको कुछ तो भी काम दंदा दे के काम करेगा तो मैंने बोला यह अच्छा नहीं और वो जहां तक पढ़ना चाहें इसको पढ़ने इनकी मेज़े से एक्चले मैं आज यहां तक पहुचा हूँ अगर यह मेरे पिताजी को नहीं बताते तो शाहिद में कही रिक्षा जला रहा होता आपकी अभी खेयत में मजदूरी करती थी घर का खरचलाने के लिए जी हाँ बिलकुल घर का खर्च और मैं जब पुना ने पढ़ाई कर रहा था तो मेरा बाई भी मुझे पैसे फचई दिया करता था तो परिवार की स्थिति तो बदली नहीं थी दिकतें थी इस समय भी आपको बहुत काम वाम करना पड़ा अपनी किताबों का खड़ चुठाने पर तेंट में मुझे चुटिया चल रहे थी और मुझे कॉंप्यूटर सीखना था तो में सेटी का कोर्स आता है वो कोस्त मुझे करना था उसकी फीस थी लगबग 2,800 सम्थिंग उसकी फीस थी पे करने के लिए पैसे नहीं थे तो मैंने मेरा बो को बताया कि यह रेस्टारंट है यहाँ पर मुझे वो जो कोर्स है उसकी तैया देख लिए जाना होता था हमारे गाव में होता था और काप काफी डिफिकल था मेरे लिए क्योंकि मुझे बड़ा पॉट लेकर पाड़ी लेकर आड़ा पड़ता था कुए से निकाल कर फिर उसके बाद जो कस्टमर्स आएंगे उनको च सबस्यादा पढ़े लिखे हैं बाकी सब की पढ़ाई चूट गई काम करने लग गया शादी हो गई बहनों की जी घर मेनी पूरी जनरेशन का मैं फर्स ग्राइट हो हमारे पूरी जनरेशन में कोई पढ़ा नहीं है तो घर का में अकिला ही सबसे बढ़ा लिखा हूँ और कि जो बहनों की शादियों की जल दी और भाई जब फित स्टैंडर्ड में था तब से वो मेरे माबा के पास काम करता था एक मेसेजर और सुने मुझे स्कूल में जाना पसंद नहीं था यानि मुझे इंट्रेस्ट ने था उसमें पढ़ने के लिए पढ़ाई के लिए और मै है कि मेरा भाई मेर का चुखत गना गुझे बन गयार इप मेरे सक्सेस का बहुत ब़्ड़ा क्रेजिट जो है मेरे माता-पिता कर WhatsApp मेरे बख़ई को जाता है कि देखे अकथर यह होता है कि बड़ा भाई बार वी चुटे भाइके पड़ाए के लिए पैसे घर्च करता है, लेकिन यहाँ उल्टा था, छोटा भाई रात दिन महनत करके बड़े भाई को पैसे दे रहा था, या आपसे छोटे हैं, जी, और मने थाट दसवी के चुट्टियों में काम किया, बार वी के चुट्टियों में काम किया, कॉलेच की फॉस्ट यह की शिटीय में काम किया. लेकिन लास्ट की दो साल जो बहुत अहम थे मेरे परपरेशन के, उस वक मैंने कही कोई ज़ाप ने की, मुझे जो सारे पैसे थे मेरे भ्याई पूरी डेट के उपर मुझे ट्रांसफर कर देता था, नहीं आप मेरे टीचर की बात मानते आगर मेरी पढ़ाई छूट जाती तो आज मैं आई एस ऑफिसर नहीं हो था मैंने कभी मेरा बूसे कोई शिकायत नहीं किया विगरी में चाहता किसका बेटा कभी ना पड़े कहीं मोल मजदूरी करें चैल्ड लेबर के दौर पर कुई बाप नहीं चाहता लेकिन मुझ मजबूरीया थी उनकी सवाय बहुत रिस्पेक्ट करता हूं मेरे पैरेंट्स की आ जाती है धड़कने को लगी कि मैंने वहला आप कुछ तो भी मेरा बच्चा बनने के काम का हो गया कुछ तो भी है मेरे मेरे में टाकत वह एसाब करते गा फिर बादने मुझा अपने कुछ जो घर भी बेचना पड़ा और दुकान भी बेचना पड़ी और गाड़े भी अपने के उनों ने मुझे पूझे के आपका बच्चा क्या बना तो मौवरा सर मुझे ओभी ने मालूम में कुछ ता मालूम है कि मैरा बच्चा कुछ आपी सर्वान आए यह बताई अब यह सब हालात हो गए उसके बाद ग्राजुएशन और दिमाग में कब आया कि मुझे यूपी सी मतब गाओं में जिसे आप पले बढ़े आपको पता भी नहीं होगा कि यूपी सी की परिक्षा भी कुछ होती है यह सफर तक कैसे पहुँचे हैं को एक घरकू अगर आप देते हो इसका 3,000 रुपे तो मैं आपको अभी चेक आपका सैंक्शन करा दूगा फास्ट इमिजिट लिए ऐसे हालात में 3,000 रुपे की दिश्वर तुनों ने उस ओफिसर को दे दी तब वसवक मुझे रियलाइज हुआ हुआ यी करॉप्शन के सबसे बड़े एसे मीं बजी प्लीस में बताईए और पिरो से बनने मुझे गारे में बताया इटी हर में ग्नाजिंज की इननल में गशलों का नो बचन roofs भूळ बोसे चाहिं में वह और गेंबल में मुझे चाहिं का रोलं शव एकजाय इस जो शृमिता अंसम इस म confidence in होगा कभी कि यह प्रेशर बने कि अप छोड़ो इसमें तो पता नहीं होगा है नहीं होगा कोई छोटी मूटी नौकरी कर लेते हैं कम से कम अबू अमी का हाथ बताएं यह प्रेशर था आप के उपर जी बिलकूल था बहुत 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 बार ऐसा लगता था कि यह पाच लग बच्छे एक्जाम देते तैरिक अल्ड़ उस्से भी जादा है लेकिन बाद में खुछ से में पूचता था कि ठीक है में यह नही कर लूँगा उसमें में साइटिस्फाइड नहीं रह पाऊँगा मुझे बढ़ा करना है कुछ तो और में पढ़ाई भी नहीं छोड़ सकता था कि कि देखिए मेरे सामने दो ही ऑप्शन थे दू और डाइट इसमें मुझे करना ही था और वही दिजन है कि में इतनी फस्स टेम में किसवी साल के उबर में एक लियर किया हो कि मेरे पास दूसरा कोई अप्शन नहीं था एक मेसेज और है आपके लिए जब यूपियस सीमेंस का रिजर्ड लगा उस दीन मैंने तुझे कॉल किया था और मैंने तुझे सबसे पहले बताये कि तुपास हो गया है उस श बड़ी बात नहीं है कि मैंने तुझे खाना खिलाया पर मेरे लिए आउसर था कि मैंने इतने कम उम्र वाले एक आयस ओफिसर के साथ खाना खाया प्रवारी की दिन में लाइबरे में बैठा पढ़ाई कर रहा था और मुझे इसका फोन आया था अंसार इसका रिजल्ट आगया मैंने का मैं गाट मेरे वाहाँ पर हाट्सबिट बढ़ गए इसमाज मिना रहाँ था मैं क्या करू उसने का तहरा रोल नंबर बता मैंने ले जो भाई मैं उसको मेरा रोल नंबर बेजा और उसने मुझे काल करके बताए कि कॉंग्रेचलेशन्स तुम पास हो गए हो मैं आपको बताने सकता कि वो खुशी क्या थी मुझे साथ में हासवान परू मेरे पेर जमीन परी ते लिए बहुत ज्यादा खुश था उस दिन शि शुच जीता है उस को ही हला पर तस के बेलपे करना पथता है लेकि मेरे फृंट को बता था क कि वंदे के पास पैसे नहीं है तो इना खічे हो रहें है कि बच्छा कहां से कहा पहुचा है और यदि अब जल्दी आपकी नौकरी कीश शुरूअत है Contra में लगता है तो कि अम आप जहां से आए हैं, आपका जो बैक्राउंड है, क्या वो आपको एक अलग ऑफिसर बनाएंगी? मैं ये सोचता हूँ कि मेरे लाइफ में मैने जो फेस किया है, वो किसी और को फेस ना करना पड़े, तो जाहिर से बात है कि मैं एक अच्छा उफिसर बन पाऊंगा, मेरे साथ वो मोटिवेशन रहेगा, जब भी मैं किसी बच्चे को की काम करते ही देखूगा, तो मुझे वो फिलिग आए कि कुछ साल पहले मैं भी इसा काम कर रहा था, मुझे बहुत बुरा लगता था जब मैं किसी को चाह सब करता था, या किसी का टेबल साफ करता था, जब मुझे कोई उनिफॉर्म ना मिला हो, या कोई किताब ना मिली हो, तो वो मुझे मिल जाए, कोई एक मैसेज जो आप सब लोगों को, और सिफ जो यहां बेठे हैं वो नहीं, जो बहुत सारी लोग टेलिविजन पर आपको देख रहे हो, और उसमें से बहुत सारे आई-एस की तयारी कर रहे होंगे, उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे? जी मुनको यही मैसेज देना चाहूँगा, एक रिक्षा चलाने वाले का लड़का अगर आई-एस बन सकता है, जिसने अपने लाइफ में सारे ओर्ट्स देखे हो, तो मुझे ऐसा लगता है कि हमारे देश का कोई भी बच्चा, और गरीब से गरीब बच्चा भी और किसी भी मजब का बच्चा आई-एस बन सकता है, आप सभी को मेरी बहुत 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 शुक्र नहीं है,